तो छात्रों कल के आप पेपर में मचाओगे अब एकदम फाइनली यहाँ पे गर्दा, क्योंकि मैं यहाँ पे लेके आ चुका हूँ आपका हाई स्कूल। यहाँ पे देख सकते हैं हाई स्कूल एग्जामिनेशन 2022 का अंग्रेजी, यानी कक्षा 10वीं का अंग्रेजी इंग्लिश का आपका 100% आपका यहाँ पे रियल पेपर, पूरा पेपर देख लो, आपका ये पूरा ओरिजिनल पेपर है, मेरे पास आ चुका है। आपको यहाँ पे सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल है, अभी आपको शाम से ये पेपर देखने को मिल रहा है। आपका 100% आपका यहाँ पे ओरिजिनल पेपर है, इसकी आप पुष्टि भी कर सकते हो। कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। पहले आपको यहाँ पे पूरा पेपर देख लो और यहाँ पे देखिए सबसे इसके फ्रंट पेज पर आप देखोगे तो आपको यहाँ पे आपको एक कोड मिलेगा। ये कोड आपका जो दिया गया है one zero one three four double one का, ये कोड आपको यहाँ पे ध्यान से देख लो, पढ़ लो और ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे मिला सकते हो, आपके हर पेज पर आपको यही कोड आपको मिलेगा। मतलब कि आपका ये 100% आपका कल रियल पेपर आपका निकल कर आ सकता है। पूरे क्वेश्चन रट लेना, एक भी क्वेश्चन मत छोड़ना। आपका ये पेपर कल आपको ऐसा ही मिलेगा, पूरे पेपर आप छाप देना। यहाँ पे कोड देख लो और इसके साथ आपको यहाँ पे 411 आपका सब्जेक्ट कोड भी आपका इंग्लिश का दिया है। तो चलिए आपके इसमें टोटल आपके इसमें 9 पेज है, ठीक है। पूरा पेज आपको यहाँ पे मैं पूरा पेपर आपको दिखा रहा हूँ और आपको आज के इस वीडियो में इस पेपर का टोटल आपका सोल्यूशन प्रोवाइड कराऊंगा। टेंशन नहीं लेना है, पूरे सेक्शन के आंसर आपको एबीसी सभी के आंसर एक ही वीडियो पर। देखिए इस पेपर में आपके टोटल आपके देख सकते हैं यहाँ पे 16 क्वेश्चन है और आपको यहाँ पे पेज आपका मात्र 9 है। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आंसर देखेंगे सेक्शन ए का। तो सेक्शन ए में देखिए आपको यहाँ पे कितने 5 अंक के क्वेश्चन है। तो छात्रों आपको यहाँ पे ध्यान से देखना क्या है, आपको इसमें कल्पना चावला के बारे में पूरा आपका यहाँ पे पैराग्राफ है आपके पहले पेज में, तो ध्यान से देख लो। इसी का मैं अभी आपको यहाँ पे वीडियो दिखाया हूँ, ठीक है। तो चलिए आपके आंसर करते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन को जो दिया गया है आपको who visited NASA in August 2002, ठीक है। तो आपको इसमें सिंपल सा आंसर कौन सा लिखना है, आपको यहाँ पे सनप्रीत कौर। देखिए आपको मैं पहले का आंसर आपको यहाँ पे दिखाता हूँ कौन सा आपका यहाँ पे कौन सी लाइन का आपका आंसर यहाँ पे होगा। तो आपको सिंपल सा इसमें आपको सनप्रीत कौर, ठीक है। देखिए आपको यहाँ पे आंसर करना स्टार्ट यहाँ से करना है आपको सन, यहाँ पे सनप्रीत कौर एंड नमिता एलंग, ठीक है, विजिटेड नासा इन अगस्त 2002, ठीक है। आपको ये पहले का आपको आंसर यहां से आपका स्टार्ट होगा, ठीक है। ध्यान से देख लो, आपको आंसर यही से स्टार्ट करना है। पहले का आंसर आपको यहां से, आपको यहां से लेकर आपको यहां तक कर देना है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं आपका सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन ध्यान से देखना, इसमें Kalpana Chawla used to pay a fees her college mates, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है ट्रू है या फिर फॉल्स। तो देखिए आपको इसमें सही आंसर कर देना है, आपको यहाँ पे आपको ट्रू आंसर हो जाएगा, पैराग्राफ में आपको ये दिया गया है। इसके बाद देखिए तीसरा question, Kalpana Chawla was in, तो कल्पना चावला कौन थी भाई?
तो बच्चों पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, सॉल्व नहीं हो रहे हैं तो घबराओ मत, इसका सोल्यूशन है डाउटनट ऐप। जिस भी सवाल में आपका डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री। अब आप पूछिए अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका क्लास छठी से बारहवीं, आई I T J double E या फिर नीट का हो या फिर C B S E, UP Bihar Rajasthan या फिर अन्य स्टेट बोर्ड का हो, कोई भी सब्जेक्ट का हो, physics chemistry math biology science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे सिर्फ डाउटनट ऐप पर। तो साथ ही डाउटनट पर चल रही है क्लास नौवीं से बारहवीं आई I T J double E NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लासेज, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों से बच्चे लेकर आए हैं रैंक वन। तो आज ही डाउटनट इंस्टॉल करें और अपने सभी डाउट्स भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
भाई साहब कहाँ से थी? करनाल से थी, अंबाला से थी, आपका ह्यूस्टन से थी या फिर आपका चंडीगढ़ से? तो सिंपल सा आपको आंसर इसमें देखिए आपको कर देना है। सिंपल सा आपको यहाँ पे आंसर क्या होगा, देखिए सी नंबर क्वेश्चन है ना, आपको इसमें आंसर करनाल करना है, ठीक है, ये करनाल से थी। और इसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे Kalpana Chawla school was at, इन्होंने स्कूल कहाँ से किया था? तो आपको यहाँ पे आंसर आपको करनाल से करना है, ठीक है, क्या आंसर करना है आपको, करनाल आपको आंसर लिख देना है। इसके बाद question what is the synonyms, यहाँ पे स्पॉन्सरिंग, ठीक है, तो आपको इसमें आंसर करना है कंट्रीब्यूटिंग, क्या लिखना है आपको सी ओ एन। इसके बाद आपको यहाँ पे ध्यान से देखिए, आपको मैं समझा देता हूँ, आपको यहाँ पे लिखना है कंट्रीब्यूटिंग, ठीक है, पहले आपको सी ओ एन, इसके बाद आपको यहाँ पे थ्री आर आई और इसके बाद B U B U T I N G, ठीक है, आपको ये आंसर कर देना है। आपको यहाँ पे कंट्रीब्यूटिंग आपको इसके सही आंसर होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन आता है, ये वाला देखिए, आपको इसमें पैराग्राफ पाँच नंबर क्वेश्चन है, आपको इसको ध्यान से देखना है, पढ़ना है आपको। और पढ़ने के बाद चलिए मैं आपको फटाफट आपको आंसर देता हूँ। सेकेंड क्वेश्चन आपको यहाँ पे पहला question according to the passage आपको बताना है भाई वीकनेस आपका क्या होगा, ठीक है, तो वीकनेस मतलब आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, आपको पैसेज में बताना है। तो यहाँ पे आपका डिसयूनियन आपको चौथे वाला आंसर 100% आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और इसके बाद क्वेश्चन दिया बी नंबर का, देखिए which of the following suitable title, ठीक है, आपको यहाँ पे सुटेबल टाइटल बताना है, तो आपको इसमें टाइटल हो जाएगा आपका D number united we stand divide we fall. ये आपका क्वेश्चन ऑलरेडी आपके मॉडल पेपर में आ चुका है, तो आपको सेम टू सेम आपको क्वेश्चन कल पेपर में देखने को मिलेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पे सी नंबर क्वेश्चन देखिए क्या क्वेश्चन लिखा है, to win a battle an army must work as, आपको इसमें आंसर क्या करना है, आपको सिंपल सा आंसर आपको इसमें वन मैन करना है। अगला क्वेश्चन देखिए divide and conquer was a motto, ये मोटो किसका था, आपको इसमें आंसर आपको नेपोलियन आपको कर देना है, ठीक है। चलिए मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ, आपको इस पैराग्राफ में देखेंगे तो आपको यहाँ पे आपका इसके देखिए टाइटल आपको यहाँ पे मिल जाएगा यूनाइटेड नेशन, यहाँ पे यूनाइटेड we आपको यहाँ पे, इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे बी फाल, ठीक है, आपको मिल गया आपको ये टाइटल। और इसके बाद मोटो की बात कर रहे हैं, नेपोलियन का मोटो क्या था, तो यहाँ पे मोटो था डिवाइड एंड कैंकर, ठीक है, आपको ये आंसर मिल गया। और इसके बाद आपका वहाँ पे सारे क्वेश्चन आप भाई साहब आपके इसी में आंसर दिए, एक भी क्वेश्चन आपका बाहर नहीं दिया है, सारा क्वेश्चन आपको इसी मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट आगे क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन अगला क्या दिया है आपको, यहाँ पे दिए गए क्वेश्चन यहाँ पे ई नंबर का, ठीक है, if we are divided B, आपको इसमें सिंपल सा आपको आंसर क्या करना है, देखिए आपको इसमें आंसर आपको फॉल लगाना है। और इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आता है क्वेश्चन, आपको यहाँ पे आपको सिंपल सा आपको एक पैराग्राफ पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपको ये आपका क्या है, आपको नोट्स और टाइटल बनाना है। तो सिंपल सा गांधी जी के बारे में बताया गया है, तो आपको यहाँ पे गांधी जी के बारे में आपको यहाँ पे सुटेबल टाइटल देना है। और आपको पैसेज, पैसेज मैंने आपको अच्छे से समझा दिया था क्या करना है, आपको इसमें पॉइंट बाय पॉइंट आपको उठाना है, ठीक है, क्या उठाना है, पॉइंट बाय पॉइंट आपका इसका आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको दे दूंगा। बाकी आप कोशिश करिए जितना हो सके कोशिश कर लीजिए, आपको यहाँ पे आंसर खुद से करना है। इसके बाद क्वेश्चन आपको सेक्शन बी, तो सेक्शन बी का देखिए आपको इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, आपको यहाँ पे फीस कंसेशन का, आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप के बारे में चार अंकों क्वेश्चन राइट, राइट यानी लेटर राइटिंग का, तो इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे स्क्रीन पर अच्छे से दिख रहा है, स्क्रीनशॉट कर लो, पूरे क्वेश्चन रट डालना। आपको यहाँ पे मैं एक एक करके आपको सारे क्वेश्चन के मैं आंसर आपको बताऊंगा, आपका सेक्शन बाय सेक्शन। मैंने सेक्शन ए का आंसर बता दिया, अब यहाँ पे आपको सेक्शन बी का आंसर मैंने पहले वाले बता दिया। और इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए permission to go on a tour, आपको ये क्वेश्चन फादर से आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको परमिशन लेना है, आपको ये पत्र लिखना है, आपको इनफॉर्मल है। और इसके बाद आप चाहें तो यदि आपको ये क्वेश्चन देखिए सौ परसेंट आपको यहाँ पे श्योर तो कह सकते नहीं कि ये पेपर पूरा आ ही जाएगा, तो आपको यहाँ पे ट्रांसफर सर्टिफिकेट क्वेश्चन आपको याद करके जाना है, साथ में आपको यहाँ पे बुखार का, आपको सीक लीव का, ठीक है, आपको ये क्वेश्चन अच्छे से याद करके जाना है। और आपको इसके बाद आपको यहाँ पे मित्र को बुलाने के लिए आपको ब-, भाई के बर्थडे के पार्टी में आपको ये क्वेश्चन भी आप अच्छे से देखकर जाना है। और इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे देखिए आपको इसमें आता है क्वेश्चन आपका सिंपल सा आपका एक ऐसे, तो ऐसे आप यहाँ पे चाहो तो आप यहाँ पे माई हॉबी के लिख लो, ठीक है, आपको यहाँ पे स्क्रीन पर मिल जाएगा। और यदि आपको ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे यदि आपसे बनता है आपका वंडर ऑफ साइंस का, तो ये क्वेश्चन रट के जाओ ना, आपका ये क्वेश्चन सौ परसेंट आपका आने वाला है, तो ये क्वेश्चन रट लो वंडर ऑफ साइंस का। यहाँ पे मैं आपको पॉइंट बाई पॉइंट देखिए आपको पूरा आंसर दिख रहा है, अच्छे से फटाफट करना और इसे रट लो, ठीक है। चलिए इसके बाद आपका यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन, ठीक है, छठा क्वेश्चन आता है आपको पैराग्राफ, आपको यहाँ पे सेव आपका इंपॉर्टेंट आप सेविंग ट्रीज के बारे में, तो आपको इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे स्क्रीन पर आपको पैराग्राफ को आंसर दिख रहा है, अच्छे से इसे कर लो। और आपको यहाँ पे मैं आपको सेक्शन ए और सेक्शन बी का आपका पूरा आंसर दे दिया है। अगले पार्ट में आपको मैं सेक्शन सी का यहाँ पे ग्रामर पार्ट का आंसर दे दूंगा, ठीक है। और इसके बाद आपको इस आंसर के बाद आपको मैं सारे क्वेश्चन के आंसर नेक्स्ट वीडियो में, इसके बाद सेक्शन डी का आपको यहाँ पे एक्सट्रैक्ट पोएम का आया है, ठीक है, तो मैं आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन के आपके एक एक करके क्वेश्चन के आंसर मैं दे दूंगा, सोलह क्वेश्चन। तो यहाँ पे पेपर देख लो, आपको मैं नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत जल्दी आपको मॉर्निंग में इंतजार करना है, बेल आइकन प्रेस कर लेना है, जैसे वीडियो आए फटाफट आपको देखना है और पेपर में आपको चले जाना है, ठीक है। यहीं से आप टॉपर बन के निकलोगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक करिए धड़ाधड़ और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब।